NDTV में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे साथ में हैं बॉलीवुड एक्ट्रेस शीबा चड्ढा। हालांकि इनकी अभी फिल्म विस्फोट दर्शकों के बीच में आई है, इससे पहले ये मिर्जापुर 3 और बेड न्यूज जैसी फिल्मों में मैं भी नजर आई हैं। वैसे अगर इनकी फिल्मों की बात करूं तो लिस्ट काफी लंबी है, क्योंकि इनको बॉलीवुड में I think 25 साल से ज्यादा हो चुके हैं। चलिए आपको उनसे मिलवाते हैं। शीबा जी, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
बहुत बहुत शुक्रिया, thank you.
अ, सबसे पहले मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपको बॉलीवुड में काफी लंबा समय हो गया है, 25 साल से ज्यादा I think आपको हो गए हैं। आपने 1998 में दिल से इससे, अ, अपने करियर की शुरुआत की थी, तो अभी भी आप अपनी प्रोफेशन लाइफ और पर्सनल लाइफ को कैसे मैनेज करती हैं, क्योंकि आप बैक टू बैक फिल्म्स में नजर आती हैं।
<laughs> ये तो I think सब एक्टर्स का एक है ही, मतलब मुश्किल होता है, अ, लेकिन और कोई रास्ता नहीं है, काम भी करना है और घर भी चलाना है, तो अ, मुश्किल होता है कई बार, स्पेशली क्योंकि अब बहुत सा काम हमारा आउट ऑफ बॉम्बे होने लग गया है। पहले इतना नहीं होता था, पर अब बहुत शूटिंग बाहर होती है, तो लंबे लंबे अरसे तक कभी कभी घर से बाहर रहना पड़ता है, विच, अ, मुश्किल है मैनेज करना, लेकिन कोई चारा नहीं है, हमारा, हमारा काम ऐसा ही है। हम्म।
पर आपका ये 25 साल से ज्यादा का एक्सपीरियंस कैसा रहा, क्योंकि 1998 की, अ, शीबा, आफ्टर then हम दिल दे चुके सनम, फिल्मों के नाम अगर मैं कहूं तो मुझे लग रहा है कि, अ, अ, पूरा इंटरव्यू का टाइम खत्म हो जाएगा, इतनी आपने फिल्में की हैं। तो एक्सपीरियंस कैसा <laughs>
<laughs> इतनी तो नहीं की, <laughs> इतनी तो नहीं की। I would say भगवान की दया से सच्ची में ठीक ही रहा, अ, है ना, क्योंकि बहुत हम लोग सुनते हैं अक्सर स्ट्रगल के दिन बहुत रहते हैं अर्ली एक्टर लोग के, हम बहुत दुखद सी कुछ कहानियां सुनते हैं, लेकिन I would say कि, um, literally by grace of God, uh, ऐसा कोई इतना स्ट्रगल का कोई वो नहीं रहा। ऑफ कोर्स ऐसे दौर रहे जहाँ पे, उम, मन का काम नहीं था, वो भी दौर लंबे भी हो सकते थे, लेकिन सच्ची भगवान की दुआ से it's like, uh, एक अपने आप को सस्टेन कर पाना ही इस इंडस्ट्री में एक चीज है, मेरा ऐसा मानना है, क्योंकि, अम, मेरा ऐसा मानना है कि कोई साइंस है नहीं कि, कि क्यों किसी को काम मिलता है, किसी को काम नहीं मिलता, किसी को वो काम नहीं मिलता जो उनको चाहिए, जो उनके मन का, वो कोई साइंस नहीं है इधर। अम, बहुत कुछ, अ, लिटरली कुछ एक अननोन फैक्टर्स पे डिपेंड करता है। तो, अम, उसके चलते, अ, अगर आप अपने आप को I think एक, अ, रिस्पेक्टेबल डिसेंट वे में सस्टेन कर पाते हैं, वही अपने आप में <laughs> एक अचीवमेंट होती है, मुझे लगता है, एक, अ, फॉर एक्टर्स और even technicians in our industry, I would say. तो वो, अ, अगर कोई कह पाए तो अपने आप में ही एक, अ, बहुत ग्रेटिट्यूड का चीज है। तो वो ये ऐसा मेरा मानना है। हाँ, तो ऐसा ही रहा 25 साल, you know, इस तरह से कि पहुंच गए यहाँ तक।
तो शिवाजी, शीबा जी, आज भी जब आपकी फिल्म या कोई सीरीज रिलीज होती है तो एक दिन पहले एक जो कहते हैं ना नर्वसनेस, धक धक धक, दर्शकों को कैसा लगेगा, वो अभी भी होती है क्या आपको?
मैं आपको सच बताऊं, मुझे कभी भी नहीं हुई वो, अ, ना पहले होती थी ना अब होती है वो। अ, अ, मैंने खुद को कभी I think इस तरह से काम से जोड़ा नहीं कि अम, उसका जो आउटकम है वो इतना मुझे इम्पैक्ट करे कि मतलब मेरे को कुछ ऐसा हो, हो जाए। हमने काम कर दिया और क्या है कि as actor in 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 this medium आप एक बहुत छोटे हिस्से हैं उसके, है ना, बहुत इंपॉर्टेंट हिस्से हैं, लेकिन आप एक एक हिस्से ही हैं। बाकी इतनी चीजें जुड़ के वो एक एक फिल्म या एक सीरीज या वो काम जो आप हमारे दर्शक देखते हैं उन तक पहुंचता है, उसमें इतने सारे और स्टेजेस होते हैं और इतने सारे और डिपार्टमेंट्स हैं अ, जो सब जब मिल जाएंगे इकट्ठे तब वो एक चीज एक अपने आप में एक संपूर्ण you know एक फोटो आपको दिखेगी। तो अ, सिर्फ मेरा ही काम तो है नहीं हो ना, मतलब लिटरली उससे इतने लोग जुड़े हैं, उन सबका एक कंबाइंड एफर्ट है। और अम, अ, फिल्म क्या है वो तो अपने आप में एक डायरेक्टर्स मीडियम मैं मानती हूँ, है ना, कि जो डायरेक्टर दर्शाना चाहता है वो एक फिल्म है। तो फाइनली I think वो उनकी अम, उनका व्यू पॉइंट है, उनका उनका लेंस है, मेरा तो एक छोटा हिस्सा है उसमें। और अ, हाँ, मेरे को नहीं होता वो, मतलब मैं मैं नहीं, मुझे नहीं होता वैसा।
पर, अ, शीबा जी, कभी-कभी ऐसा होता है कि आप जिन फिल्मों में काम करती हैं उसमें नए एक्टर्स, अ, होते हैं, जैसे दम लगा के हईसा, उसमें भूमि पेडनेकर का डेब्यूट था। इसके अलावा डॉक्टर जी है, उसमें रकुल प्रीत भले ही she is well known actress but आपसे तो जूनियर ही है।
हाँ जी।
तो आपका इन एक्टर्स के साथ, नए एक्टर्स के साथ कितना कंफर्ट जोन रहता है? कुछ एक्टिंग को लेकर कुछ क्लैशेस या तो कुछ एक बॉन्डिंग जो होती है एक्टर्स की, वो कैसे क्या एक बिल्डअप करने में मुश्किल होता है या आसानी होती है?
नहीं, मु- मुझे तो भगवान अगेन बाय ग्रेस टचवुड कभी ऐसा नहीं लगा कि ये हम पुराने एक्टर हैं, ये नए आए हैं, इनको कुछ कहना है, बताना है, या कोई भी सिंक में कोई कभी भी टचवुड ऐसा मुझे कोई इंसिडेंट याद ही नहीं आ रहा है। इनफैक्ट जो भी नए लोग आते हैं वो इतने अ, बढ़िया वर्क एथिक के साथ में, मतलब मैं तो कहती हूँ कि इट्स वंडरफुल टू सी, मतलब आप चाहे किनके साथ भी।
और मुझे, मुझे एक चीज और लगता है शीबा जी कि, अ, हम दिल दे चुके सनम में भी थी, ऐश्वर्या भी नहीं थी उस टाइम, उनकी पहली हिट फिल्म थी।
हाँ, लेकिन वो पहले ही आई सुपरस्टार थी यार, वो तो you know what I mean, वो तो एक, एक, एक ऐसे, अ, अ, क्या बोलें, एक ऐसे स्थिति में और ऐसे एक, अ, अ, नए, मतलब वो तो आई सुपरस्टार थी यार, you know she was like, उनका कितना, अ, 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 चर्चा थी उस वक्त, और वो अभी अभी नई मिस वर्ल्ड बनी थी, मिस वर्ल्ड ही था ना, हाँ, तो मिस वर्ल्ड जी, और उनकी पहली फिल्म, और पर उनके बारे में तो पहले ही वो तो एक प्रख्यात पर्सनालिटी पहले ही थी।
तो मिस वर्ल्ड, मिस वर्ल्ड।
बहुत ब-, उनके साथ में भी इतना, she was just wonderful to work with, इतनी वार्म, इतनी ओपन, इतनी मिलनसार, अम, बहुत ही बढ़िया था ऐश्वर्या के साथ भी। तो, अ, सब अंदर न्यूअर पीपल हू कम, जिनके साथ हम काम करते हैं, वो सच्ची में मैं बोल रही हूँ, मतलब वर्क एथिक इतना बढ़िया है, इतने फोकस के साथ आते हैं, इतने अच्छे वर्क एटीट्यूड के साथ आते हैं। और सबसे, अम, बहुत मतलब बहुत अच्छे एक्सपीरियंसेस रहे हैं, thank God for that. तो क्या मतलब किसी को कुछ एक्टिंग क्या ही, मतलब सब तो अपना ही ए गेम लेके आते हैं यार, मतलब उनको देख के ही हम कहते हैं अरे वाह।
शीबा जी, आपने भी, आपने भी सारे ऑलमोस्ट टॉप एक्टर्स के साथ काम किया है। ऐश्वर्या की बात करूं, आमिर खान की बात करूं, करीना कपूर की बात करूं, आयुष्मान खुराना की बात करूं।
जी।
<laughs> तो इनके साथ काम करने का एक्सपीरियंस कैसा आपका?
<laughs> जी। बहुत बढ़िया। आयुष्मान के साथ तो आई आई थिंक तीन फिल्में हो गई। हम लोग उस दिन सेट पे ही एक बार यही बात कर रहे थे कि कितने हमने, तीन तो हमने आई थिंक काम कर लिए साथ। हम्म, तो अ, बहुत उनके साथ तो एक अलग ही कंफर्ट लेवल रहता है, बहुत अच्छे, बहुत वो हैं भी बहुत वंडरफुल टू वर्क विद। तो और वो फिल्में भी ऐसी हैं कि चाहे वो बधाई हो, हो या दम लगा के हो या डॉक्टर जी हो, मतलब वो फिल्में ही ऐसी हैं, डायरेक्टर इतने बढ़िया हैं, ऑनसॉम्बल इतना बढ़िया होता है, तो वो सब लिखा हुआ इतना अच्छा होता है, तो ये सब जब एलिमेंट्स जगह पे होते हैं अपने, उससे आपका काम मतलब आप अलग ही हो जाता है ना, आपका एक्सपीरियंस सिनर्जी में आप सब अपना अच्छा करना चाहते हैं, सब एक दूसरे के साथ अच्छा करना चाहते हैं, ताकि सब साथ में अच्छा करेंगे तो ही अच्छा लग, चीज बनती है ना यार। हम लोग अपना सोच के कि मैं अपना कर लूं, ऐसे I don't think उसका इफेक्ट वो कभी नहीं आ सकता जब आप को वर्क के साथ में आपको ये एक एक्सपीरियंस you know दर्शाने की कोशिश करे, वो उसकी ब्यूटी हमेशा अलग होगी। मतलब दूसरा, you know I always say when the other will shine you will shine, you know it's not कि मैं अपना अपना कर लूं, उससे हाँ कर लो, उसमें कभी एक आध में आप ठीक भी लग जाओगे, पर वो एक्सपीरियंस होलिस्टिकली कभी भी उतना निखर के नहीं आएगा जब आप you know जब सब साथ काम करते हैं, उसी में सुंदरता है। तो
तो शीबा जी, आज जब भी कोई फिल्म की कास्टिंग होती है तो आपको अभी भी ऑडिशन देना पड़ता है कि आपको डायरेक्ट you know directors या प्रोडक्शन हाउस से कॉल आता है?
a, जी जी, तो अ, अ, मुझे इंडियन फिल्म का तो अभी एक्चुअली वाकई काफी टाइम तक मुझे याद नहीं है कि मैंने दी हो, लेकिन फॉरेन फिल्म्स के लिए अ, जी देना पड़ता है, वो तो उनका प्रोसीजर है ही।
हम्म।
तो या मैंने लेटली जो भी ऑडिशन दिए हैं वो फॉरेन फिल्म्स के ही लिए ही रहे हैं, फॉरेन प्रोजेक्ट्स के लिए।
आजकल आ- आजकल जो फिल्में बन रही हैं बहुत ही आउट ऑफ कंटेंट हम कह सकते हैं, तो आपको नहीं लगता कि फिल्म मेकर्स को, प्रोडक्शन हाउस को ऐसी फिल्में उठाना चाहिए जैसे महिलाओं का सुधार हो, महिलाओं का विकास हो, समाज का सुधार हो, इस टाइप की फिल्में बनानी चाहिए, जैसे टॉयलेट आई थी एक फिल्म।
हम्म।
जी
नहीं, आई थिंक ऐसी तो फिल्में अब काफी फोकस रहता ही है ना उनपे, पैडमैन हो, टॉयलेट हो, अ, दम लगा के हईशा भी अगर आप देखो, you no या डॉक्टर जी हो, अ, चाहे भले वो है एक लेंस ऑन द मैन, लेकिन बात तो एक्चुअली उसी चीज की की जा रही है ना, उम, कि, अ, अ, कि एक, एक चीज जो एक स्त्री का क्षेत्र मानी जाती है वो कम कैसे हो सकती है, या you know एक आदमी कम कैसे हो जाता है आदमी होना अगर वो उस स्पेस में जाता है जो एक औरत की स्पेस मानी जाती है।
ji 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 बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म।
अम, अ, चाहे, अ, बधाई दो हो, you know Badhaai, they all are very, I think there is a lot of discourse now about this. Of course इसका तो कोई अंत नहीं है, क्योंकि मुझे लगता है सुधार की इतनी जरूरत है अभी भी, इत, अभी भी इतनी जरूरत है, अम, क्योंकि पेट्रियार्की इतनी पुरानी है और उसकी जड़ें इतनी डीप हैं कि अम, उनको उनको अनपैक करना, उनको खोलने में तो मतलब आप करते जाओ करते जाओ, आप करते ही जाओगे, क्योंकि इतना पुराना है ये और इतना गढ़ है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो but I am not saying कि नहीं बनता है, ऑफ कोर्स हमेशा स्कोप है कि और बने। हम तो I would I would love to be a part of those projects, बिल्कुल। हम्म।
पर अ, शिवाजी आजकल अ, पुरानी फिल्में रिलीज हो रही हैं, तुम्माड़ हुई है रिलीज, हम आपके हैं कौन, काफी आर एस टी डी एम, तो आपको लगता है कि या आपको लगता है कि हाँ, हाँ,
मुझे पता ही नहीं है ये, I am sorry, मैं इतना बाहर कभी कभी दिमाग से ये चीजें, मतलब आप, मैं, मैं, अच्छा, I didn't know this, मुझे मालूम नहीं है ये बात।
तो आपको एक फिल्म तो आपकी होगी जो आपको लगता है कि इसको री रिलीज करना चाहिए।
अच्छा, I think तलाश, मुझे लगता है कि जितनी खूबसूरत वो फिल्म थी, जितनी बढ़िया वो फिल्म थी, उसको उस तरह का मेरे मानने में like I would love to see that.
हाँ।
मुझे मुझे लगता है कि वो एक बहुत ही अच्छी बनी हुई फिल्म है और बहुत ही अच्छी फिल्म है, तो I would love to see कि वो रिलीज हो फिर से। हाँ।
अ, मेरा जाते जाते आपसे एक आखिरी सवाल, सूत्रों से खबर है कि नितेश तिवारी की फिल्म रामायण में आप अ, मंथरा का किरदार निभा रही हैं।
हम्म। हाँ जी, ऐसा तो है, आपके सूत्र तो सही कह रहे हैं।
तो हाँ, सूत्र तो मेरे सही है या तो ये बताइए, ये इसकी शूटिंग कहाँ तक खत्म हो चुकी है और ये फिल्म आने कब वाली है, रिलीज कब होने वाली है?
<laughs> ये सब तो हम हम एक्टरों को ये सब चीजें लास्ट में ही पता चलती है। वो वो जो बड़े वाले एक्टर हैं उनको मालूम होती है चीजें, हम लोग को नहीं बताएंगे। अम, मेरी तो शूटिंग खत्म हो चुकी है, लेकिन I believe उनकी अम, मुझे I think सितंबर तक, मुझे नहीं मालूम एक्चुअली, मैं मैं भूल चुकी हूँ। मेरे कुछ महीनों पहले शूटिंग खत्म हो गई थी, दो तीन महीने पहले, और अ, उनकी लेकिन और कुछ था कंटिन्यू। अब वो कब तक शूटिंग है मुझे याद नहीं, और रिलीज कब होगी तो आप your guess is as good as mine, आप ही पता करके अपने सूत्रों से मुझे बता दीजिए।
तो हालांकि हालांकि ये भी अ, पता चला था कि ये तीन भागों में आ रही है।
<laughs>
पार्ट वन जिसमें सीता हरण तक बताया जाएगा, उसके बाद I think love कुश अ, कांड तक अ, दिखाया जाएगा। तो अ, ये
हम्म। मैंने ऐसा कुछ थोड़ा सा सुना था सेट पे, लेकिन टू बी ऑनेस्ट मैं ज्यादा ना घुसती नहीं हूँ इस सब में। आ, मतलब ये आगे पीछे की खबर में मैं नहीं, मैं नहीं ज्यादा नहीं होता।
हमने सोचा हमने सोचा कि शीबा को इतना तो पता होगा, फिल्म मेकर नितेश तिवारी ने कुछ हिंट तो दे दिया होगा।
हम्म। <laughs> नहीं, मैंने उनसे तो बात ही नहीं की इस चीज की। मैंने सेट पे कहीं उड़ती उड़ती सुनी थी, फिर आ, हाँ उतना ही। और पर मंथरा का तो रोल उसके आगे होना नहीं है, तो मुझे तो और भी कम है।
पर मंथरा का मंथरा का सीता हरण के बाद जब अयोध्या जी आते हैं, अयोध्या आते हैं राम जी, तब भी अ, जब वो माफी मांगती है वो पोर्शन भी अभी आएगा, या तो आप छुपा रही है बता नहीं रही।
ओ ओ नहीं नहीं नहीं, आप मेरे चेहरे पे दिख जाएगा सर, झूठ वूठ नहीं आता बोलना ज्यादा। तो नहीं, मुझे वाकई नहीं मालूम, पर ये मैंने सुना था कि कुछ पार्ट्स और हैं, बट उतना ही। और लेकिन ऐसे सेट पे किसी को अगर ठीक से पता ना हो तो फालतू में उसमें घुस के किसी को एक्चुअली पता नहीं है तो फिर उन, उन वो भी उनका भी गेस है, तो उसमें क्या ही जाना।
हाँ।
तो अगर कोई आपको बिल्कुल ही आपके सूत्रों से ही पता चले तो आप ही हमको बता देना। तो <laughs>
बिल्कुल शीबा जी, बिल्कुल। शीबा जी, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you, thank you so much, बहुत शुक्रिया, thank you.